जब भी आप बात करते हैं एक्सपोर्ट की या इंपोर्ट की, तो सबसे पहले आपके दिमाग में क्या आता है? बायर कैसे मिलेगा, प्रोडक्ट कौन सा सेलेक्ट करूँ, पेमेंट फ्रॉड तो नहीं हो जाएगा, इंपोर्ट के केस में सप्लायर जेन्युइन है कि नहीं, अगर उसने पैसे लेके माल नहीं भेजा और माल भेजा तो अगर वो डिफेक्टिव निकला तो, और भी पता नहीं क्या क्या। मैं कहता हूँ ये सारे सवाल बाद में आने चाहिए। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपको अपना IEC और अपने GST को आइसगेट के साथ क्रॉस चेक करना, और अगर वो लिंक नहीं है तो उनको आपस में लिंक करवाना आइसगेट के थ्रू। क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप चाहे जितनी भी प्रिकॉशन ले ले, चाहे जितने भी अच्छा प्रोडक्ट सेलेक्ट कर ले, चाहे जितना भी अच्छा सप्लाई सेलेक्ट कर ले, जब आपकी शिपमेंट आएगी या जब आपकी शिपमेंट यहाँ से जाने वाली होगी तो वो पोर्ट पे जाके पड़ा रहेगा। क्योंकि जब पोर्ट पे जाने के बाद आपका C H A paper file करेगा तो एक एरर निकल के आएगा जिसे कहते हैं PAN of IC should match with GST PAN. आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि क्या है ये एरर, किस तरीके से इस एरर को सही कर सकते हैं और किस तरीके से आप लोगों को सिर्फ 120 सेकंड का टाइम लगने वाला है इस एरर को क्रॉस चेक करने में, और अगर वो लिंक नहीं है तो उसको लिंक करने में। यही वो एरर है, PAN of IC should match with GST PAN. यही वो एरर है जिसके चलते मेरी ये यूट्यूब जर्नी की शुरुआत हुई थी। मैंने अपनी लाइफ का पहला वीडियो इसी एरर को रिजॉल्व करते हुए बनाया था आज से 3-4 साल पहले। अभी भी अगर आप लोग गूगल पे ये वर्ड टाइप करेंगे PAN of IC should match with GST PAN, तो सबसे पहले ऊपर मेरा ही वीडियो निकल के आएगा। वो मेरा मेन चैनल है। आज की डेट में उस चैनल को मैंने सिर्फ कस्टम ऑक्शंस के लिए डेडिकेट कर दिया है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए मैंने कंप्लीटली नया चैनल बनाया है, जो कि ये चैनल अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही जगह पे आए हैं। मैं इस चैनल पर आप लोगों को बिल्कुल टेक्निकल और प्रैक्टिकल नॉलेज देने वाला हूँ रिगार्डिंग इंपोर्ट एक्सपोर्ट। मैं अपने बारे में बता दूँ, मैं एक कस्टम हाउस एजेंट हूँ। पिछले 8 साल से दिल्ली में as a custom house agent अपना बिजनेस रन कर रहा हूँ और मैंने M Com in international trade किया हुआ है। तो आप लोग बिल्कुल सही चैनल पे आए हैं, आप लोगों को बिल्कुल सही एक्यूरेट नॉलेज मिलने वाली है। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए सीधा आप लोगों को मैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ और दिखाता हूँ कि किस तरीके से इसको क्रॉस चेक करना है और अगर वो इन केस नहीं है तो उसको किस तरीके से लिंक करना है। तो दोस्तों मैंने आइस गेट खोल लिया है। आइस गेट आप लोगों को पता होगा, अगर, अगर आप अगर आपको नहीं भी पता है तो अगर आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट में डील करने वाले हैं, डील करने का सोच रहे हैं आगे जाके, तो आप, आपको आइस गेट के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि इंटरनेशनल ट्रेड से रिलेटेड और इंपोर्ट एक्सपोर्ट से रिलेटेड गवर्नमेंट की इकलौती वेबसाइट है जहाँ पे सारी ट्रांजेक्शन होती है, जहाँ पे कस्टम ड्यूटी कस्टम ड्यूटी आप पे करते हैं, जहाँ पे आपको किसी भी तरह का कोई ड्रॉबैक हो या कोई स्कीम हो या कुछ भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट से रिलेटेड चीज़ें चेक करनी होती हैं तो आप लोगों को यहाँ पे चेक करनी होती है। इसके अलावा DGFT और CBIC भी है, उसके बारे में किसी और वीडियो में बात करेंगे। तो आज मैं आप लोगों को सीधा लेके चलता हूँ कि किस तरीके से आप, आप, आपको अपना GST और IC चेक करना है कुछ भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट शुरू करने से पहले। ये एक छोटा सा स्टेप है, अगर आप इसको कर लेंगे तो आप लोग बिल्कुल बुलेट प्रूफ हो जाएंगे। आप लोगों की शिपमेंट कभी भी पोर्ट पर आके नहीं अटकेगी और कभी भी ये एरर नहीं आएगा। क्योंकि मैं बता दूँ दोस्तों कि एक टाइम पर ये एरर जो था रिजॉल्व होने में अराउंड 16 से 17 दिन लगते थे। आज की डेट में सिर्फ 24 घंटे में ये रिजॉल्व हो जाता है। एक स्पेसिफिक टैब दिया गया है आइसगेट में, जिसके थ्रू आप लोग अपना IC और GST को आप, आपस में लिंक करा सकते हैं और अपना शिपिंग बिल और बिल ऑफ एंट्री फाइल कर सकते हैं बहुत इजीली। तो सबसे पहले क्रॉस चेक करने के लिए आप लोगों को आइसगेट में W W dot icegate dot G O V G O V dot in खोलना है। उसके बाद आप लोगों को जाना है इसमें कस्टम ड्यूटी कैलकुलेटर में। देखिए कस्टम ड्यूटी कैलकुलेटर में जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पे कैप्चा टाइप करने के बाद जाना है आपको G S T I N inquiry में। G S T I N G S T I N इंक्वायरी में हम क्लिक करेंगे। इसके बाद आ जाएगा यहाँ पे आप लोगों को अपना GST नंबर डालना है। इन केस अगर आपका GST, मैं यहाँ पे जितने GST आप लोग देख रहे हैं इन सबका ऑलरेडी लिंक्ड है, तो मैं दिखा देता हूँ कि जब वो चीज़ लिंक होती है तो किस तरीके से होता है, और जब लिंक नहीं होती तो मैं आप लोगों को स्क्रीन पे एक दिखा दूंगा। पुराने मेरे बहुत सारे कस्टमर्स के साथ हुआ है जिनके लिए मैंने ये काम कर रखा है। अभी तो सबका लिंक है, तो मेरे पास ऐसा कोई GST नंबर नहीं है जो कि IceGate के साथ लिंक नहीं है। तो जो लिंक है मैं वो दिखा देता हूँ आप लोगों को। कोई भी एक डालेंगे रैंडमली, देखिए ये नीचे लिखा हुआ आ गया G S T I N, G S T I N number और इनके जो फर्म का नाम है ये है हंसराज, और is active and available with customs. ठीक है, इस तरह का लिखा हुआ आएगा। अगर आपका GST नंबर IceGate के साथ लिंक है तो वेल एंड गुड, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। इसके बाद एक छोटा सा स्टेप और करना है आप लोगों को, आई, अपने IEC कोड को भी क्रॉस चेक कर लेना है। तो IEC कोड को किस तरह से क्रॉस चेक करना है वो मैं बता देता हूँ। इन केस इन केस आप लोगों का यहाँ पे रेड कलर से लिखा हुआ आता है और नीचे लिखा हुआ था is not available with customs, तो आप लोगों को क्या करना है वो मैं वीडियो के सेकंड अभी थोड़ी देर में बता देता हूँ। तो इससे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि आप लोगों को अपना IEC कोड किस तरीके से चेक करना है। IEC कोड चेक करने के लिए आप लोगों को बहुत ईजिली कुछ भी IceGate में नेविगेट करने की जरूरत नहीं, क्योंकि वो IceGate में थोड़ा अंदर रहता है। तो आप लोग सीधा गूगल गूगल पर जाइए, गूगल पर जाके टाइप करिए IEC status IceGate. IC status IceGate पर डालेंगे तो ये check IC IC code oblique bin status पे क्लिक करेंगे तो देखिए ये पेज खुल गया है। तो पेज यहाँ पे मैं अपना IEC कोड डालेंगे। एक IEC कोड दिखा देता हूँ क्योंकि मैं आए दिन लोगों का चेक करता रहता हूँ। कुछ भी करने से पहले मैं ये छोटा सा स्टेप मैं ज़रूर करता हूँ। तो इसके बाद अपना कैप्चा डालेंगे नीचे G three S V H four. देखिए ये एक है, ये एक पार्टी का आ, मेरे को पता था, ये एक पार्टी का वो है, क्या कहते हैं आपका IEC कोड है। ये IceGate में दिखाई नहीं रहा था। अभी मैं आप लोगों को एक और दिखाऊंगा जिसका यहाँ पे दिखाएगा। अगर आप लोगों का IceGate के साथ कोई भी एरर है किसी भी तरह का तो ये यहाँ पे दिखाएगा नहीं, क्योंकि मैंने इन लोगों का एडी को रजिस्ट्रेशन करा दिया था एयरपोर्ट पे, बट जब हमने क्रॉस चेक करने की कोशिश करी तो मैंने ये स्टेप मिस कर दिया था। पहले इसको क्रॉस चेक करना, तो बाद में देखा तो ये यहाँ पे दिखाई नहीं रहा। तो उसके बाद सारा कंप्लीट दूसरा प्रोसेस है, उसको किसी और वीडियो में बताऊँगा क्योंकि वो प्रोसेस और लंबा है। आप लोगों को बैक करके एक बार दिखा देता हूँ किसी और का डाल के। अभी आप लोगों को दिखाया मैंने एक IEC कोड खोल के दिखा दिया। यहाँ पे देखिए फर्म का नाम है, फर्म का नाम वगैरह मैं छुपा दूंगा तो आप लोगों को दिखेगा नहीं, बट मैं आप लोगों को नीचे स्टेटस दिखा देता हूँ। देखिए IEC स्टेटस में क्या लिखा है, IEC स्टेटस में नाइन, नाइन में क्या है, अमेंडमेंट, यानी इन्होंने अभी चौबीस घंटे अड़तालीस घंटे में किसी तरह की कोई इसमें अमेंडमेंट करी होगी, या तो एड्रेस चेंज किया होगा, या तो आ, कुछ टेलीफोन नंबर चेंज किया होगा, या कोई डायरेक्टर वगैरह ऐड वैड किया होगा। तो ये अमेंडमेंट में है। ज़्यादातर यहाँ पे जो है यहाँ पे ज़ीरो आता है, ज़ीरो का मतलब है यहाँ पे नॉर्मल। और आप लोगों को मैंने पीछे वाले IEC कोड में दिखाया है कि उसमें कुछ भी नहीं दिखा रहा था, ये सारी चीज़ें वहाँ पे थी नहीं। तो ये IEC कोड को इस तरीके से चेक करना होता है। आप लोगों को यहाँ पे दिखा स्टेटस, ये वाला स्टेटस चेक करना है और यहाँ पे देख लेना है स्टेटस के हिसाब से कौन सा स्टेटस है आपका। अगर आप लोगों ने रिसेंटली कोई अमेंडमेंट करी होगी, कोई चेंज किया होगा तो वो नाइन नंबर दिखा सकता है, तो एक दो दिन में ये जीरो हो जाएगा यहाँ पे। अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ इनकेस आप लोगों का जो GST है वो यहाँ पे नहीं दिखा रहा है, यहाँ पे लाल रंग पे लिखा हुआ आ रहा है कि is not available with customs. तो इसको किस तरीके से लिंक करना है, सिर्फ 24 घंटे का टाइम लगता है आप लोगों को, कोई बहुत बड़ा प्रोसेस नहीं है। सीधा उसके लिए अपन आइस गेट खोलेंगे, आइस गेट खोलेंगे और यहाँ पे ये देखिए जी I C G S T I N integration. ये I C G S T I N integration पहले करने में अराउंड 14 डेज लगते थे। आज से 2 से 3 साल पहले की बात करूँ जब मैंने अपनी यूट्यूब जर्नी की शुरुआत करी थी। आज की डेट में ये एक ही दिन में हो जाता है। यहाँ पे क्लिक करेंगे और आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप लोगों को डालना है अपना GST नंबर, यहाँ पे डालना है आपको कैप्चा और यहाँ पे डालना है आपको सबमिट। और विद इन 24 घंटे के अंदर आपका IEC कोड और GST कोड जो है वो आपस में लिंक हो जाएगा। उसके बाद आप अपना शिपिंग बिल फाइल कर सकते हैं, बिल ऑफ एंट्री फाइल कर सकते हैं, किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप लोगों को भरोसा नहीं है मेरी बातों पर, मैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं आप लोगों को अपने पुराने वीडियो का लिंक दे दूंगा जहाँ पे, और ये जो वीडियो है इसका लिंक जी DGFT की ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पे भी मिलेगा आप लोगों को। तो पहले आप लोगों को बताइए कितनी गंभीर समस्या थी, आज की डेट में सारी चीज़ें एक दिन में सॉल्व हो जाती है। तो वीडियो कैसा लगा आप लोगों को नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। इंपोर्ट एक्सपोर्ट से रिलेटेड कोई भी और तरह की आपकी क्वेरी है तो नीचे कमेंट करके जरूर बताइए, मैं कोशिश करूंगा कि आगे आने वाले वीडियो में उनको कवर करूं। अगर आप लोगों को इंपोर्ट एक्सपोर्ट से रिलेटेड बहुत इंडिया का बेस्ट ग्रुप ज्वाइन करना है तो हम आप हमारे टेलीग्राम चैनल को, टेलीग्राम ग्रुप को फॉलो कर सकते हैं, जिसका जिसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।